बच्चे अक्सर यह सवाल किया करते हैं कि सर वर्किंग नोट्स इंपॉर्टेंट हैं क्या और इस प्रशन का उत्तर बहुत सारे स्टूडेंट्स जानते भी हैं कि हां जी वर्किंग नोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं कुछ बच्चों को ये लगता है कि working note है, मतलब main answer का part नहीं है, तो ये rough note है, तो इसे हम rough work कितना कर सकते हैं, ये attitude बहुत गलत है, working note is the part of main answer itself, it is a supporting to our main answer, तो हम इसको हलके में नहीं ले सकते, जितनी cleanliness से, आप जितनी seriousness से final answer, main answer को करते हो, वैसे ही working note को भी करना है, reason being working note के भी number होते हैं, सिरफ final answer की जो statement है, जो format है, सिरफ उसके marks नहीं है, मानलो question अमलगा mission chapter का आया, question है सिरफ इतना बोला भाई, purchasing company की books में entry pass करनी है, अब जब entries pass करने जाओगे, तो सबसे पहले PC भी निकालना पड़ेगा, नहीं तो जो आपने assets liability taken over किये, वो वो ये entry number 2 जो होती है, कैसे करोगे, तो purchase consideration का working note बनाया, तो क्या उसके number नहीं है, बिलकुल है, तो working note, सबसे पहली बात, definitely ज़रूरी है, बनाने होते हैं, number 2, जो मैंने कहा, cleanliness से बनाने है, neat and clean होना चाहिए working note, अ working note पहले बनाएं की बाद में बनाएं, ये प्रशन में बच्चो को बहुत परिशान करता है, ideally working note हमेशा main answer के बाद में रहना चाहिए, मतलब कई बार बच्चो के मन में सवाल आता है, सर हमें पता नहीं चल पाता, सर कितनी जगा छोड़नी है, हम छोड़ते हैं, इतनी सी ज जगा छोड़नी है, तो इसका double छोड़ दो, कोई issue नहीं है, जगा जाधा पढ़ जाए दिक्कत नहीं, कम नहीं पढ़नी चाहिए, कम पढ़ गई फिर दिक्कत है, फिर paper गंदा मंदा हो जाएगा, सारे की एक राय पर पानी फिर जाएगा, चाहे प्रशन आता भी हो, लेक है, वो इतना basic है to the question कि उसके बिना question start होना ही नहीं चाहिए, तो ऐसे assumption को, ऐसे note को या ऐसे working note को आप पहले भी कर सकते हैं, इन चीजों के अकसर teacher marks नहीं काटते, यह सरफ impression का काम करती है चीजें, और जब आपका paper check हो तो impression बहुत ज़रूर यह teacher के उपर जमाना, क्योंकि हम वो paper अपना check करवाना है, और check करवाने के साथ साथ बहुत अच्छे marks भी लेने हैं, तो teacher का mind, mood, attitude सब सही रहना चाहिए, हमारे paper को देखकर ऐसा ना लगे कि बच्चा ला परवा है, या फिर मैं इस बच्चे के number काट लूँगा, impression सही नहीं जा रहा, teacher negative नहीं होना चाहिए तो teacher should remain positive while checking our answer sheet, बच्चों ने मेरी सारी बाते सुनली exam hall में चले गए और एक question था, मानलो बड़ा question उसके 5-6 working note से सारे बना दी और खुश हो रहे हैं, सर ने का था working note बनाना है, मैंने working note बना दी है, बटा, working note की सबसे special चीज नहीं आपने की, आपने एक से ज़दा working note तो ब बता आते हैं, working note की tagging, ये सारी चीज़े जो मैं share कर रहा हूँ आपके साथ, ये as a student में करता था, उस rank को पाने के लिए सभी चीज़ों का योगदन रहता है, working note की tagging, जहां जहां working note बनाया, let's say working note बनाया, computation of GP ratio, तो जब आपने GP निकाला, उसके bracket में लिखो working note 1, WN1, तो teacher को check करते हैं पता है कि GP से संबंदित working note चेक करना है, तो वो number 1 वाला working note है, मानलो आपने depreciation का working note बनाया, number 2, तो जहां आपने answer में depreciation का amount लिखे है, उसके bracket में लिखे, WN2, मतलब working note number 2 के लिए teacher depreciation बरजाएगा, working note अगर एक से ज्यादा है, definitely you need to tag कि कौन सा working note किस चीज के लिए बना है, so working notes always remain a very very important part, don't do it like rough, और कई बर ये भी सवाला थे कि सिर्फ कितने working note बनाये, maximum, जितनी चीजों के लिए आपको लग रहा है working note बनना चाहिए, बनाओ, कई बार हमें लगता है कि यार, calculator दिया है, calculator पर ही figure कर दें, और working note ना बनाए, तो बेटा calculator पर तो कहीं बार पूरा-पूरा question भी हो सकता है, लिखने की आवशकता ही क्या है, लेकिन हमें पता है कि हमारा सिर्फ वो answer sheet है, जो की flow कर रहा है, till the examiner, हम तो खुद नहीं जारे, तो जो भी हमारे मन में हमें उसको express करना होग तो जिस भी चीज़ के लिए लगता है, working note बनना चाहिए, उसके लिए बना दो, मतलब computation अगर involved है, लगता है, ठीक है न, तो working note definitely बना कर आईए, और साफ साफ सही सही तरीके सी किजिए, और tagging भी उसकी करके आनी है, that's all.